Hello friends, welcome to my channel. आज बनाएंगे सांभर और वो भी साउथ इंडियन तरीके से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने तुअर दाल को धो करके ले लिया है। ये एक कटोरी तुअर दाल है और ये सब्जियां ली हैं। एक आलू लिया है, एक गाजर लिया है, दो ड्रम स्टिक है, थोड़ा सा कद्दू है, थोड़ा सा फूल गोभी है और दो भिंडी को काट के लिया है। सब्जियां आप अपनी पसंद की ले सकते हैं सांभर के लिए। आप इसमें लौकी, बैगन और बीन्स भी ऐड कर सकते हैं। ये दो टमाटर लिया है मैंने बारीक काट के, एक प्याज लिया है बारीक काट के, थोड़ा सा गुड़ है और इमली का पल्प लिया है, करी पत्ता लिया है। तो चलिए सांभर बनाना शुरू करते हैं। कुकर में एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। एक चम्मच राई डालेंगे। राई हमारी चटक चुकी है। थोड़ा सा मेथी दाना डालेंगे, एक खड़ी लाल मिर्ची डालेंगे और मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे। यहीं पे करी पत्ता ऐड कर देंगे। अब प्याज डाल देंगे और प्याज को भी हम गुलाबी होने तक भूनेंगे। बहुत ज़्यादा प्याज को नहीं पकाएंगे, हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे प्याज को। प्याज हमारी भुन चुकी है। अब यहीं पे हम सब्जियों को डाल देंगे। सांभर में गोभी और भिंडी का स्वाद भी बहुत ही बढ़िया आता है। आप इसे ज़रूर डाल करके देखिएगा। अब हम सारी सब्जियों को दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से भूनेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है और सब्जियों को चलाते हुए ही भूनेंगे। सब्जियां हमारी भुन चुकी हैं थोड़ी। अब देखिए कलर चेंज हो गया है सब्जी का भुनते भुनते। अब यहीं पे हम टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी हम सब्जियों के साथ भून लेंगे ताकि टमाटर भी अच्छे तरीके से हमारा मिक्स हो जाए सब्जियों में। तो सब्जी और टमाटर हमारे अच्छे तरीके से अब भुन चुके हैं। यहीं पे हम दाल ऐड कर देंगे और दाल को भी हम सब्जियों के साथ मिक्स कर लेंगे। दाल को भी आधा मिनट हमने भून लिया है सब्जियों के साथ। यहीं पे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और दो चम्मच भर के sambhar masala ऐड करेंगे और बाकी कोई मसाले इसमें नहीं डालेंगे हम। और यहीं पे एक चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप स्वाद के हिसाब से ले सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
ताकि मसाले हमारे अच्छे तरीके से भुन जाएं। अब यहीं पे एक लीटर के करीब पानी ऐड करेंगे इसमें सांभर में। आप चाहें तो ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हैं, जितना पतला सांभर रखना चाहें आप उस हिसाब से। और ये सांभर मैं साउथ इंडियन स्टाइल में बना रही हूँ, बहुत ही टेस्टी सांभर बनता है। अब यहीं पे हम इमली का पल्प भी ऐड कर देंगे। इमली को मैंने थोड़े से गर्म पानी में डाल के फुलो दिया था और फिर छान लिया था। अब यहीं पे हम थोड़ा सा गुड़ भी ऐड कर देंगे, इससे खट्टा मीठा स्वाद आता है सांभर में, तो इसका स्वाद बहुत ही ज़बरदस्त आता है खाने में। अब यहीं पे हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसमें हम हाई फ्लेम पे एक सीटी लेंगे और दो सीटी हम स्लो फ्लेम पे लेंगे। तो कुकर में तीन सीटी लग चुकी है। कुकर को हम ठंडा होने देंगे। कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। सांभर को चेक कर लेते हैं। तो देखिए कितना परफेक्ट सांभर हमारा बना है। और सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं घोटेंगे, थोड़ी थोड़ी सी सब्जियां सांभर में दिखनी चाहिए। अब इसके लिए हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तो एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे हम। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब यहीं पे हम आधा चम्मच राई डाल देंगे। राई को चटकने देंगे। राई चटक चुकी है, दो खड़ी लाल मिर्ची डाल देंगे। थोड़ा सा हींग डालेंगे। लाल मिर्ची का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। अब हम यहीं पे करी पत्ता ढेर सारा ऐड कर देंगे। सांभर में ऊपर से तड़का लगाने में सांभर का स्वाद बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अब यहीं पे हम आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। अब गैस को बंद कर देंगे और तड़के को सांभर के ऊपर डाल देंगे। तो ये देखिए, देखने में लग रहा है ना कितना ज़बरदस्त हमारा सांभर बन करके तैयार हुआ है। अब यहीं पे थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसे भी मिला लेंगे। आप इस तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है सांभर और बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल में बनाया है मैंने इसे। तो इसे थोड़ी देर ढक करके छोड़ देते हैं, फिर मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो गर्मा गर्म सांभर हमारा बनके तैयार है। आप इसे कुकर में फटाफट से बना सकते हैं, बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो साउथ इंडियन तरीके से हमारा सांभर बन करके रेडी है। अब यहीं पे हम थोड़ा सा हरा धनिया से गार्निश भी कर देंगे। आप इसे डोसा, इडली या मैदू बड़ा किसी के भी साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद आता है। आप इसे राइस के साथ भी खा सकते हैं, राइस के साथ भी इसका बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट सांभर आप घर पे ही बना सकते हैं। आप इस तरीके से एक बार बना करके ज़रूर देखिएगा। आप एक बार इस तरीके से बना लेंगे ना तो आप दोबारा से भी ज़रूर इसे बनाएंगे। और सांभर का खट्टा मीठा स्वाद तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है।
तो आपको sambhar ki recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।